हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel mission computer teacher में। हमने DSSSB को टारगेट करके डेटा स्ट्रक्चर सब्जेक्ट को स्टार्ट किया है। लास्ट लेक्चर में हमने एरे का DECLARATION देखा था, जैसा कि आपको अपनी स्क्रीन पे दिख रहा है कि एरे की जो हमने डेफिनेशन देखी थी वो है array is a collection of finite ordered and homogeneous data elements. तो एरे जो है उसमें नंबर ऑफ एलिमेंट्स फिक्स होते हैं, इसीलिए उसे फाइनाइट data structure बोलते हैं। एरे में डेटा एलिमेंट्स जो हम सेव करते हैं उनका नंबर पहले से फिक्स होता है, जो हम डिफाइन करते हैं DECLARATION के टाइम पे, इसलिए एरे को collection of finite data elements बोला जाता है। ऑर्डर्ड होता है क्योंकि मेमोरी में वो लीनियर ऑर्डर के अंदर सेव होता है। होमोजीनियस मतलब उन सब एरे डेटा एलिमेंट्स की डेटा टाइप सेम होनी चाहिए। जैसे अगर इंटीजर एरे को डिक्लेयर करेंगे तो वो अपने अंदर इंटीजर वैल्यू को सेव करेगा। इसका डिटेल डिस्कशन हमने लास्ट वीडियो में किया है। अगर आप में से किसी ने वीडियो नहीं देखा है तो आप उसे अच्छे से देखें ताकि आपको आज का लेक्चर आगे समझने में आसानी रहे। इन प्रॉपर्टीज़ के बेस के ऊपर हमने ये बताया कि एरे लीनियर ऑर्डर फॉलो करता है, इसीलिए उसे लीनियर data स्ट्रक्चर भी बोला जाता है। एरे जो है वो कलेक्शन ऑफ मेमोरी लोकेशंस भी होता है। नेक्स्ट हमने देखा था कि DECLARATION ऑफ एरे कैसा होता है। सबसे पहले एरे का हमें टाइप बताना पड़ेगा कि एरे कौन से टाइप का है। Integer, float, character array, string array, कौन सा एरे है उसका टाइप बताना पड़ेगा। देन हमें एरे का नेम डिक्लेयर करना पड़ेगा। जैसे कोई भी वेरिएबल को हम डिक्लेयर करने से पहले उसे एक नेम देते हैं ताकि मेमोरी के अंदर जब वो स्टोर हो तो उसका एक पर्टिकुलर एक एड्रेस हमें मिल सके, एक यूनिक एड्रेस हमें मिल सके, जिससे उस वेरिएबल को एक्सेस करने में आसानी रहे। देन हम सबस्क्रिप्ट का यूज़ करते हैं और इन सबस्क्रिप्ट में हम एरे का साइज़ डिक्लेयर करते हैं। इस साइज़ में हम जो भी नंबर देंगे मेमोरी मैनेजर उसके अकॉर्डिंग इस पूरे एरे को मेमोरी के अंदर स्पेस प्रोवाइड करवाएगा। और इसमें एक चीज़ और है कि अगर आप इसका साइज़ देते हैं, एरे का अगर हम साइज़ डिक्लेयर करेंगे तो वो हमेशा एक कांस्टेंट वैल्यू होनी चाहिए। इसे आपको अच्छे से ध्यान में रखना है, कांस्टेंट वैल्यू होनी चाहिए, फ्लोटिंग या कोई और अदर वैल्यू हम इसमें सेव नहीं करेंगे। नेक्स्ट हम आज स्टार्ट करेंगे types of array. Types of array में हम डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के एरे को पढ़ेंगे, उन्हें समझेंगे, उन्हें कैसे डिक्लेयर करना होता है। बट मोस्टली DSSSB में मैक्सिमम वन डी एरे पूछता है या फिर टू डी एरे पूछता है। तो इसकी डिटेल हम देखेंगे। फर्स्ट नंबर पे हम इसका टाइप देखें तो होगा वन डायमेंशनल एरे। इसे हम शॉर्ट फॉर्म में वन डी एरे भी बोलते हैं। सेकंड हम देखेंगे टू डायमेंशनल एरे। इसे हम शॉर्ट फॉर्म में टू डी एरे भी बोलते हैं। इसी तरह से ये डायमेंशनल ऐड होती रहेंगी, थ्री डायमेंशनल, फोर डायमेंशनल, और इसे हम लास्ट में ये बोल सकते हैं कि एक एरे होता है multi dimensional array. One D का मतलब सिंपली हम समझें तो जब भी एक सबस्क्रिप्ट के अंदर वैल्यू प्रोवाइड करवाएंगे तो वो वन डी एरे होता है। जैसे हमने ये एक एरे डिक्लेयर किया, ए नाम का एक एरे है जिसमें हम फाइव वैल्यूज़ को स्टोर कर सकते हैं। उन सब वैल्यूज़ का डेटा टाइप इंटीजर होना चाहिए। इसमें हमने इस एक सबस्क्रिप्ट को यूज़ किया है। यहाँ पे ये एक सबस्क्रिप्ट यूज़ हुआ है। इस एक सबस्क्रिप्ट की वजह से इसे वन डी एरे बोला जाता है। अगर हम यहाँ पे टू सबस्क्रिप्ट को यूज़ करें और एरे डिक्लेयर करें तो इसे टू डी एरे बोला जाएगा। वन डी एरे को आगे कंटिन्यू करते हुए हम देखेंगे कि मेमोरी के अंदर जब वन डी एरे सेव होता है तो उसे हम कैसे एक्सेस करते हैं और उसे कैसे रिप्रेजेंट करते हैं। तो वन डी एरे जैसे यूज़र ने डिक्लेयर किया कि इंट टाइप का एक एरे है जिसमें हम फाइव एलिमेंट्स को सेव कर सकते हैं। नाउ हम इन सबको एक स्पेस प्रोवाइड करवाएंगे मेमोरी मैनेजर की हेल्प से। मेमोरी मैनेजर जैसे ही इस स्टेटमेंट को कंपाइलर कंपाइल करेगा तो मेमोरी मैनेजर इसकी डेटा टाइप के अकॉर्डिंग उसे मेमोरी में स्पेस दे देगा। तो हमने ये देखा था कि जो मेमोरी होती है वो बाइट्स का कलेक्शन है, बट उसका एक्चुअल रिप्रेजेंटेशन कैसे होता है वो हमने लास्ट वीडियोस में एकदम अच्छे से देखा कि उनको बाइट में कैसे रिप्रेजेंट करते हैं, उसे मेमोरी मैनेजर कैसे स्पेस प्रोवाइड करवाता है, देन कैसे एक डेसिमल वैल्यू बाइनरी में कन्वर्ट होती है और वो जाके मेमोरी में सेव होती है। तो इतना डिटेल में अब हम आगे नहीं देखेंगे। हम ये देखेंगे कि फाइव अगर एलिमेंट्स हैं और अगर इंटीजर टाइप का है तो ये एक सेक्शन जो है वो उसके एक एलिमेंट को रिप्रेजेंट करेगा। और अंडरस्टैंडिंग लेवल पे हमें ये पता चलना चाहिए कि ये जो एक सेक्शन है ये टू बाइट्स को बताएगा। यहाँ पे कितने वेरिएबल डिक्लेयर हुए हैं? फाइव। हम इन्हें मेमोरी में कैसे एड्रेस करेंगे? ए ऑफ ज़ीरो। इस रिप्रेजेंटेशन को हम ये बोलते हैं कि एरे जो ए है उसका इंडेक्स वैल्यू ज़ीरो है और ये कितने नंबर ऑफ एलिमेंट है? नंबर फर्स्ट। नेक्स्ट एलिमेंट जो है वो ए ऑफ वन के ऊपर सेव होगा, next element A of two के ऊपर, देन ए ऑफ थ्री पर, Then A of four पर हमें कितने एलिमेंट सेव करने हैं? फाइव एलिमेंट सेव करने हैं। First element A of zero पे सेव होगा, then second element A of one पे होगा, ए ऑफ टू पर थर्ड एलिमेंट स्टोर होगा, ए ऑफ थर्ड पे फोर्थ एलिमेंट स्टोर होगा, देन ए ऑफ फोर पे फिफ्थ एलिमेंट स्टोर करवा देंगे। यहाँ पे हमने ए ऑफ ज़ीरो से क्यों स्टार्ट किया है? क्योंकि एरे की इंडेक्स वैल्यू हमेशा ज़ीरो से स्टार्ट होंगी और कहाँ तक जाएगी, जितने नंबर ऑफ़ एलिमेंट हमें स्टोर करवाने हैं उस नंबर ऑफ़ एलिमेंट को कर देंगे माइनस वन। जैसे फाइव एलिमेंट अगर स्टोर करवाने हैं तो minus one equal to four. हमारी इंडेक्स वैल्यू हम फोर तक लेके जाएंगे, ज़ीरो से फोर, और नंबर ऑफ़ एलिमेंट उसमें फाइव स्टोर करवाएंगे। ये इसका एक्चुअल मेमोरी रिप्रेजेंटेशन है। और इसमें से ये क्वेश्चन भी याद आ जाता है कि एग्जामिनर फाइव एलिमेंट का सेट उसमें एरे में इनिशियलाइज करवाता है, देन वो ये पूछता है कि ए ऑफ टू पर कौन सी वैल्यू प्रिंट होगी। तो हमें ये अच्छे से क्लियर होना चाहिए कि ए ऑफ टू के ऊपर थर्ड वैल्यू प्रिंट होगी, मतलब प्लस वन वैल्यू प्रिंट होगी। बट हम जल्दबाजी में क्या करते हैं कि अगर वो उसने फाइव वैल्यू हमें दी है, जैसे four five six seven eight, अगर वो ये पूछे कि ए ऑफ टू पर कौन सी वैल्यू है तो हम क्या करेंगे, इसे काउंट कर लेंगे वन एंड टू, तो ए पर ए ऑफ टू पर फाइव वैल्यू हम प्रिंट करवा देंगे और ये हमें ऑप्शन में मिल जाएगा, हम इसे टिक कर देंगे। बट ये क्वेश्चन हमारे यहाँ पे गलत हो जाता है क्योंकि ए ऑफ टू के ऊपर जो एलिमेंट स्टोर होगा वो प्लस वन होगा। इंडेक्स वैल्यू क्या है, ए ऑफ टू, टू के अंदर हम एक प्लस करेंगे तो मतलब थर्ड एलिमेंट जो है वो हमारा राइट आंसर होना चाहिए। एक्चुअल में हमारा आंसर आना चाहिए था सिक्स। तो इन चीज़ों को ध्यान में भी रखना है, ये छोटी-छोटी चीज़ें हैं और ये ही एग्जामिनर टारगेट करके हमें पूछता है। यहाँ पे आपको ये ध्यान रखना है कि एरे का फर्स्ट इंडेक्स वैल्यू जो है वो ए ऑफ ज़ीरो से स्टार्ट होगी, कहाँ तक जाएगी, एन माइनस वन तक। जैसे फाइव हमें वैल्यूज़ स्टोर करवानी थी तो फाइव में से वन को माइनस कर देंगे, इंडेक्स वैल्यू हमारी जाएगी ए ऑफ फोर तक। एरे का फर्स्ट एलिमेंट लोअर बाउंड, जिसमें हम एरे की फर्स्ट वैल्यू को सेव करते हैं, और एरे का जो लास्ट एलिमेंट होता है या हाईएस्ट एलिमेंट जो होता है उसे हम अपर बाउंड भी कहते हैं। तो DECLARATION के टाइम पे हमने देखा कि हम यहाँ पे एक साइज़ को बताते हैं कि हमें फाइव एलिमेंट सेव करना है, बट जब हम उसे मेमोरी में रिप्रेजेंट करेंगे जैसे ए ऑफ वन, तब हम इसे बोलते हैं इंडेक्स वैल्यू। अब इस कन्फ्यूज़न को दूर करने के लिए मैंने कुछ डेफिनेशंस लिखी हैं जो आपको हेल्प करेगी।
इन्हें समझने के लिए। ये आप अपने नोट्स में भी लिख सकते हैं, क्योंकि थोड़े टाइम के बाद क्या है कि हमें index value, base value, size, इन सब में थोड़ा कंफ्यूजन हो जाता है कि इनकी एक्चुअल में इनका क्या यूज़ था। इजी है ये, आप खुद भी पढ़ सकते हो, बाकी मैं एक बार आपको रीड आउट करवा देती हूँ। साइज़ जो होता है वो नंबर ऑफ़ एलिमेंट हमें जितने एरे में चाहिए वो साइज़ होता है एरे का। The number of elements in an array is called the size of array. इसे हम लेंथ या डायमेंशन भी बोलते हैं। एरे का जो साइज़ होगा वो हमेशा एक कांस्टेंट वैल्यू होगी, इंटीजर वैल्यू होगी, ये बोल सकते हैं। टाइप का मतलब है कि एरे की data type. The data type of an array represents the kind of data stored in that array. तो डेटा टाइप वो होती है जिस टाइप का डेटा हमें उस एरे में स्टोर करना है। अगर इंटीजर वैल्यूज़ को स्टोर करवाना है तो हमें डेटा टाइप इंटीजर डिक्लेयर करना पड़ेगा। अगर हमें एरे में कैरेक्टर वैल्यूज़ को से स्टोर करवाना है तो हमें कैरेक्टर टाइप के डेटा को डिक्लेयर करना पड़ेगा। बेस क्या होता है? Address of the memory location where the first element of the array is located. जो हमारे एरे का फर्स्ट एलिमेंट होता है जहाँ पे वो स्टोर होगा उसे हम बेस बोलते हैं और उस एलिमेंट के एड्रेस को हम बेस एड्रेस भी बोलते हैं। इंडेक्स क्या होता है? All elements are referenced by a subscript. इसे रिप्रेजेंट करने के लिए हम ए ऑफ आई लिख सकते हैं या फिर इसे इस तरह सबस्क्रिप्ट के अंदर भी यूज़ कर सकते हैं। ये कहलाता है हमारा इंडेक्स। सबस्क्रिप्ट की जो वैल्यू होती है वो हमारी इंटीजर वैल्यू होती है। इसे जैसे हमने लास्ट में लिखा था कि ए ऑफ ज़ीरो या फिर ए ऑफ वन, तो इन्हें ऐसे लिखने की जगह पे हम A of zero, A of zero, A of one, A of two ऐसे भी लिख सकते हैं इस तरह के रिप्रेजेंटेशन में। इस सबस्क्रिप्ट को यूज़ करने की वजह से हम एरे वेरिएबल को सबस्क्रिप्टेड या फिर इंडेक्स वेरिएबल के नाम से भी जानते हैं। तो अगर कहीं पर ये पूछे कि सबस्क्रिप्ट वेरिएबल कौन से होते हैं तो वो एक्चुअल में एरे वेरिएबल को ही रिप्रेजेंट करते हैं। अब आप इसमें एक चीज़ का ध्यान रखना कि एरे जो है उसकी डेफिनेशन में ये लिखा हुआ है कि वो फाइनाइट है। जब डिक्लेयर करेंगे तब हम उसे उस एरे का साइज़ फिक्स कर देंगे। एरे का अपर बाउंड या फिर लोअर बाउंड कभी भी कंपाइल टाइम पे चेंज नहीं होगा, क्योंकि उसको मेमोरी मैनेजर मेमोरी में स्पेस प्रोवाइड करवा चुका है।
अब हम उसका जो साइज़ है वो चेंज नहीं कर पाएंगे और ये एक्चुअल में बहुत बड़ा ड्रॉबैक है एरे का। आगे हम पढ़ेंगे कि ये ड्रॉबैक कैसे है और बेनिफिशियल हमारे लिए एरे कैसे। हम बात करेंगे एरे को इनिशियलाइज़ कैसे करते हैं। एरे का DECLARATION हमने अच्छे से देख लिया, तो एरे को हम दो तरह से इनिशियलाइज़ कर सकते हैं। जैसे एक कर सकते हैं कंपाइल टाइम पे और सेकंड हम कर सकते हैं रन टाइम पे। कंपाइल टाइम से मेरा मतलब है कि जब हम एरे को डिक्लेयर करेंगे उसी टाइम हम एरे के अंदर वैल्यू को स्टोर करवा देंगे at the time of DECLARATION। बहुत इजी है, जब आपको ये कंसेप्ट अच्छे से समझ आ जाएगा इसमें आपको फिर आगे कभी भी कोई कंफ्यूजन नहीं होगी। कंपाइल टाइम का मतलब क्या है कि जब भी मैंने किसी वेरिएबल को डिक्लेयर किया, मैंने हमेशा ये स्टेटमेंट बोली कि कंपाइलर जैसे ही इस स्टेटमेंट को कंपाइल करेगा, इंट ए ट्वेंटी, तो हमने हर बार ये सुना कि जैसे ही कंपाइलर इस स्टेटमेंट को कंपाइल करेगा, मतलब कि जैसे यूज़र अपना प्रोग्राम फिनिश कर देगा लिखकर, हमेशा वो सबसे पहले कंपाइलर से कंपाइल करवाएगा और कंपाइलर अगर उस पूरी स्टेटमेंट को एग्जैक्टली सही समझता है, उसमें कोई सिंटैक्स के अंदर एरर नहीं है, तो मेमोरी मैनेजर उसे मेमोरी में स्पेस प्रोवाइड करवा देगा। कंपाइलर को ये पता चल जाए कि वैल्यूज़ एक्चुअल में इस एरे में स्टोर करने के लिए यूज़र दे चुका है, उस DECLARATION को हम कंपाइल टाइम INITIALIZATION बोलते हैं। और कंपाइल टाइम पर भी हम दो तरह से इसे इनिशियलाइज़ कर सकते हैं एरे को। जैसे हम बात करेंगे कि DECLARATION और INITIALIZATION हम एक स्टेटमेंट के अंदर ही प्रोवाइड करवा दें। फॉर एग्जांपल, यहाँ पे हम एक रोल नंबर टाइप का एरे डिक्लेयर कर रहे हैं जो फाइव स्टूडेंट्स के रोल नंबर को अपने अंदर सेव करेगा। उन सब का डेटा टाइप इंटीजर है। तो जैसे ही हम इसको डिक्लेयर करेंगे, डिक्लेयर करने के साथ ही इस पर हम सेमीकोलन को यूज़ नहीं करेंगे, हम इसके अंदर वैल्यूज़ को इनिशियलाइज़ करवाएंगे। वैल्यूज़ को इनिशियलाइज़ करवाने के लिए हमें ये कर्ली ब्रैशेस को ओपन करना है, देन इसमें हमें हमारी वैल्यूज़ को स्टोर करवाना है, twenty, forty, thirty and twenty one. Now हम क्लोज कर्ली ब्रैशेस यूज़ करेंगे और यहाँ पे सेमीकोलन का यूज़ करेंगे। ये एक प्रॉपर स्टेटमेंट हो गई DECLARATION एंड INITIALIZATION एक ही स्टेटमेंट में लिखने की। यहाँ पे जैसे ही कंपाइलर इस स्टेटमेंट को कंपाइल करेगा, उसे मेमोरी में ये सारा डेटा कैसे स्टोर करना है वो चीज़ हम देखेंगे कि जैसे ये रोल नंबर नाम से एक एरे है, तो इससे रोल नंबर एरे को मेमोरी में स्पेस प्रोवाइड किया जाएगा फाइव एलिमेंट्स को स्टोर करने के लिए। नंबर ऑफ़ बाइट्स कितने होंगे एक बार रिवाइज़ कर लेते हैं। फाइव एलिमेंट्स हैं, सभी का साइज़ टू बाइट है। नंबर ऑफ़ बाइट हमें कितने मिलेंगे? टेन बाइट्स। टेन बाइट्स के अंदर ये सारा डेटा सेव हो जाएगा। इसमें फ़र्स्ट स्टूडेंट का जो रोल नंबर है ट्वेंटी, इसके लिए टू बाइट्स का एक सेक्शन अलग से दिया है। इसमें ये ट्वेंटी डेटा सेव हो जाएगा। और इसमें इंडेक्स वैल्यू अगर देखें तो ये ए ऑफ़ ज़ीरो के ऊपर जाकर सेव हो जाएगी। देन ए ऑफ़ वन के ऊपर जो सेकंड स्टूडेंट है उसका रोल नंबर सेव हो जाएगा forty. Then A of two, A of two index value के ऊपर थर्ड स्टूडेंट का डेटा हम सेव करवा देंगे। और हमारा लास्ट एलिमेंट जो है वो index value A of four को यूज़ करेगा, एरे का लास्ट एलिमेंट सेव हो जाएगा ट्वेंटी वन। तो आपने ये रिप्रेजेंटेशन देखा कि कितना इजी है अगर हम इसे इतना अच्छे से मेमोरी में रिप्रेजेंट करवा के चेक करें कि एक्चुअली में डेटा कैसे सेव हो रहा है एरे का। इस तरह से हम देन सेकंड की बात करें, देन सेकंड की अगर हम बात करें तो हम डिक्लेयर और INITIALIZATION जो होगा एरे का वो हम दो अलग अलग स्टेटमेंट में करेंगे। इसमें DECLARATION का वो ही तरीका है जैसे हम एरे को डिक्लेयर करते रहे हैं लास्ट में भी कि ए ऑफ ट्वेंटी और हम सेमीकोलन का यूज़ कर लेंगे, तो ये एरे की DECLARATION हो गई। तो इस तरह से जो एरे है वो डिक्लेयर हो गया। नाउ सेकंड स्टेटमेंट जो हम यूज़ करेंगे उसे इनिशियलाइज़ करने के लिए यूज़ करेंगे। अब इसमें इनिशियलाइज़ हम कैसे करेंगे उसके लिए आपको इंडेक्स वैल्यू की नॉलेज होनी चाहिए। One by one index value के ऊपर ये सब डेटा को सेव करेंगे। जैसे ए ऑफ ज़ीरो पर हम ट्वेंटी सेव करना चाहते हैं, ए ऑफ वन पर फोर्टी सेव करवाना चाहते हैं, ए ऑफ टू पर थर्टी सेव करवाना है and last element A of four के ऊपर ट्वेंटी वन को स्टोर करवाना है। ऐसे DECLARATION और INITIALIZATION जब अलग अलग स्टेटमेंट में हम डिक्लेयर करें तो ये हमारी कंपाइल टाइम DECLARATION की सेकंड टाइप हो जाती है। इसमें हमें कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ों को हमेशा ध्यान रखना है जो पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यहाँ नोट करके मैं आपको ये चीज़ें बता रही हूँ कि नंबर वन पे हमें जब भी एरे का DECLARATION करना है तो उसका साइज़ हमें डिफ़ाइन करना पड़ेगा। आप इस तरह से एरे को डिक्लेयर नहीं कर सकते, ये आपका इनवैलिड DECLARATION माना जाएगा। सेकंड, अगर आपको ऐसे ब्लैंक साइज़ के अंदर कोई भी DECLARATION दिखता है तो उसका क्या एग्जाम्पल हो सकता है, तो वो एरे इस टाइप से आपको डिक्लेयर किया हुआ मिलेगा अगर आपको यहाँ पे साइज़ गिवन नहीं है।
ये DECLARATION कैसे काम करती है? यहाँ पे कंपाइलर जैसे ही इस स्टेटमेंट को कंपाइल करेगा तो वो ये देखेगा कि एक एरे डिक्लेयर किया है और उसके अंदर जैसे ही नेक्स्ट पे जाएगा तो वैल्यूज़ को इनिशियलाइज़ किया है, first value, second and third. Compiler automatically इसे कंपाइल करेगा कि नंबर ऑफ एलिमेंट्स कितने हैं, थ्री। डेटा की टाइप कौन सी है, इंटीजर, तो टू बाइट हो गई। मेमोरी मैनेजर से कंपाइलर सिक्स बाइट का स्टोर इस पर्टिकुलर एक एरे को ऑटोमेटिकली असाइन कर देगा with the help of memory manager. और इस DECLARATION को अगर हम देखें तो ये एक हमारी वैलिड DECLARATION है। तो आपको इन दोनों से कंफ्यूज नहीं होना क्योंकि ये दोनों DECLARATION अलग-अलग हैं, इनका मतलब भी अलग-अलग है। अगर आपको सिर्फ ये DECLARATION मिलती है तो ये एक इनवैलिड DECLARATION मानी जाएगी। क्यों? क्योंकि हम एरे को ब्लैंक नहीं छोड़ेंगे, क्योंकि हमने इसकी डेफिनेशन में भी देखा था कि एरे जो है वो फाइनाइट है, उसका साइज़ DECLARATION के टाइम पे फिक्स हो जाता है। अगर किसी कंडीशन में यूज़र उसे साइज़ को प्रोवाइड नहीं करवा पाता, वो अगर वैल्यूज़ को हमें दे दे तो कंपाइलर ऑटोमेटिकली उसके डेटा टाइप के अकॉर्डिंग उसे मेमोरी में ऑटोमेटिकली स्पेस प्रोवाइड करवा देता है। नाउ थर्ड नंबर केस की अगर हम बात करें, यहाँ पे हमने एक एरे डिक्लेयर किया ए ऑफ फाइव, मतलब फाइव एलिमेंट्स का एक एरे डिक्लेयर किया, थ्री डेटा एलिमेंट्स की हमने वैल्यू प्रोवाइड करवा दी। इस केस में क्या होगा कि जो एरे ए है उसमें ए ऑफ ज़ीरो पर ट्वेंटी सेव हो जाएगा, ए ऑफ वन पर थर्टी सेव हो जाएगा, ए ऑफ टू पर फोर्टी सेव हो जाएगा। अब नेक्स्ट वैल्यू इंसर्ट करने के लिए यूज़र ने वैल्यूज़ नहीं दी, इस कंडीशन में कंपाइलर ऑटोमेटिकली इसमें ज़ीरो असाइन करवा देगा। तो इस DECLARATION को भी हमने देखा और ये भी एक हमारी वैलिड DECLARATION मानी जाएगी। इसी DECLARATION को आगे कंटिन्यू करके हम कैरेक्टर एरे पे ये कैसे वर्क करेगा वो देखेंगे। तो कैरेक्टर टाइप का हमने एक नेम नाम से एक एरे डिक्लेयर किया जिसमें थ्री कैरेक्टर हम सेव कर सकते हैं। इसमें कैरेक्टर को कैसे सेव करवाएंगे, कर्ली ब्रैशेस को ओपन करना है, देन इन्वर्टेड कोमा के अंदर एक कैरेक्टर को हम लिख सकते हैं क्योंकि कैरेक्टर है तो वो सिंगल कैरेक्टर को स्टोर करेगा। नेक्स्ट एलिमेंट को डिफ्रेंशिएट करने के लिए कोमा यूज़ करना है और अगेन हमें इन्वर्टेड कोमा को यूज़ करके सेकंड कैरेक्टर को इंसर्ट करवाना है। देन नेक्स्ट एलिमेंट को डिफ्रेंशिएट करने के लिए कोमा यूज़ करना है। अगेन इन्वर्टेड कोमा में नेक्स्ट एलिमेंट जो हमारे कैरेक्टर टाइप का डेटा है उसे सेव करना है और इस करली ब्रशेस को हम क्लोज करके सेमी कोलन लगा देंगे। ये एक कैरेक्टर टाइप के एरे का INITIALIZATION हो गया विद the DECLARATION। अब हमने एक कैरेक्टर टाइप का एरे डिक्लेयर किया है फाइव कैरेक्टर्स का, बट यूज़र ने लास्ट हमें वैल्यूज़ प्रोवाइड करवाई थी, उसी के अकॉर्डिंग हमें थ्री कैरेक्टर ही प्रोवाइड करवाए और आगे हमें कोई भी कैरेक्टर प्रोवाइड नहीं करवाई। इस कंडीशन में मेमोरी के अंदर ये एरे कैसे जाके सेव होगा? ये नेम टाइप का एक कैरेक्टर एरे है जो मेमोरी में फाइव कैरेक्टर्स को स्टोर करेगा। हर एक सेक्शन एक बाइट को रिप्रेजेंट करेगा। लास्ट टाइम पे हमने देखा था, जब हमने इंटीजर का एक सेक्शन देखा तो वो टू बाइट को रिप्रेजेंट कर रहा था, बट इस बार इसे एक बाइट की ज़रूरत है। तो इसमें नंबर ऑफ स्टोरेज हमें कितनी चाहिए? फाइव एलिमेंट्स है, हर एलिमेंट को वन बाइट का स्पेस चाहिए। तो नंबर ऑफ टोटल हमें बाइट्स की रिक्वायरमेंट है फाइव बाइट्स की। नेम ऑफ ज़ीरो पर कैरेक्टर ए स्टोर हो जाएगा, नेम ऑफ वन पर second number element B store हो जाएगा, नेम ऑफ टू पर third number of character C store हो जाएगा। अब आगे यूज़र ने कोई कैरेक्टर हमें प्रोवाइड नहीं करवाया तो इस ब्लैंक स्पेस में कंपाइलर ऑटोमेटिकली नल को सेव कर देगा। इंटीजर एरे में कंपाइलर ज़ीरो से ब्लैंक स्पेस को फिल करता है और कैरेक्टर एरे में कंपाइलर है वो इस नल कैरेक्टर से एरे को सेव कर देता है। तो ये हमारा DECLARATION होता है कंपाइल टाइम का। इसमें कुछ केसेस हैं जो हमने डिस्कस किए। नाउ हम बात करते हैं कि रन टाइम के ऊपर इनिशियलाइज कैसे किया जाता है। INITIALIZATION एट रन टाइम। अब इसका क्या मतलब है कि हमने एरे को तो डिक्लेयर कर दिया, बट जो उसकी वैल्यूज़ होंगी वो हम यूज़र से रिक्वेस्ट करेंगे कि वो हमें वैल्यू को प्रोवाइड करवाए। कब? जब प्रोग्राम रन होगा। इसमें यूज़र से अगर हमें वैल्यू लेनी है तो हमें सी के अंदर भी हमने पढ़ा होगा, जैसे एक हमारा बिल्ट इन फंक्शन होता है स्कैनएफ, स्कैनएफ का यूज़ करके, या फिर हम सी प्लस प्लस की बात करें तो सी इन को यूज़ करके हम यूज़र से रन टाइम पर एरे को इनिशियलाइज़ करवाते हैं। ठीक है, तो मोस्टली INITIALIZATION हमने देखे, ये आपको अच्छे से क्लियर हो गए होंगे कि कैसे हम एरे को डिक्लेयर करते हैं, कौन-कौन से केसेस में हम एरे को इनिशियलाइज़ करवाते हैं, उसे एक स्टेटमेंट में कैसे इनिशियलाइज़ करवाएंगे, उसे अलग-अलग स्टेटमेंट में कैसे इनिशियलाइज़ करवाएंगे। कुछ रेस्ट्रिक्टेड INITIALIZATION होते हैं जो कंपाइलर अलाउ नहीं करता एरे के केस में, क्योंकि एरे डिक्लेयर करने के साथ ही हमें उसका साइज़ बताना पड़ेगा। और लास्ट हमने ये देखा कि कैसे रन टाइम के ऊपर हम एरे को इनिशियलाइज़ करवाते हैं। एक बेनिफिट है एरे को यूज़ करने का, वो है कि हम इसके किसी भी एलिमेंट को डायरेक्ट सर्च कर सकते हैं with the help of index value. एक एग्जांपल देखेंगे जिसमें हम इंडेक्स वैल्यू का यूज़ करके एरे के एलिमेंट्स को, डेटा को एक्सेस कर सकते हैं। जैसे हम डायरेक्ट ए ऑफ टू को अगर हमें एक्सेस करना है तो हमें जस्ट एक इंडेक्स वैल्यू प्रोवाइड करवानी होगी प्रोग्राम में।
कंपाइलर जैसे ही स्टेटमेंट को रीड करेगा वो ए ऑफ टू की वैल्यू हमें प्रोवाइड करवा देगा। इसे हम अगर प्रिंट करवाना चाहते हैं तो प्रिंट करवा सकते हैं। इसके ऊपर अगर कोई ऑपरेशन परफॉर्म करना चाहते हैं तो वो भी पॉसिबल है। एरे हमें एक फैसिलिटी और प्रोवाइड करता है, डायरेक्ट एक्सेस की परमिशन देता है। एंड नंबर टू पर इसे रैंडम एक्सेस के लिए भी जाना जाता है। रैंडम मतलब कि हम रैंडमली किसी भी नंबर को एक्सेस कर सकते हैं with the help of index value. अगर हमें ए ऑफ थ्री को एक्सेस करना है तो डायरेक्ट हम ए ऑफ थ्री लिखेंगे और हमें ए ऑफ थ्री की वैल्यू मिल जाएगी। तो इस वजह से इन क्वालिटीज़ के लिए इसे रैंडम एक्सेस भी बोला जाता है, डायरेक्ट एक्सेस भी बोला जाता है। और ये दोनों पॉसिबल क्यों हैं? क्योंकि इसकी मेमोरी फिक्स है, इसको जो एड्रेस मिला है वो फिक्स है, तो इसके ऊपर ऑपरेशन करना बहुत ही ईजी हो जाता है। आगे इस एरे पे कौन-कौन से ऑपरेशन परफॉर्म होते हैं डिटेल डिस्कशन उसका करेंगे। अगर आपको ये सीरीज़ अच्छी लग रही है फॉर पर्टिकुलर DSSSB के स्टूडेंट्स को, तो आप इन वीडियोस को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको कोई भी नई वीडियो अगर अपलोड हो तो उनका नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम मिल सके। Thanks for watching.